मंदिर में भक्त भगवान से अपनी मनतें पूरी करने को लेकर गुवार लगाते हैं और पूचा अर्चना करते हैं लेकिन बेहार के गया में एक मंदिर ऐसा भी है जहां बेहार ही नहीं बलकि दूसरे राच्यों के भी लोग कोट कचहरी के मामलों में जीत सुनिश्चित करने के लिए मन्नत मांगने के लिए पहुचते हैं मानेता है कि इस देवी मंदिर में केस मुकदमे से जुड़े मामलों की मन्नत रखी जाए तो मुरादे पूरी होती है और कोट कैछेरी के केस मुकदमे में जीत मिलती है अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये मंदिर है कहा तो चलिए हम आपको पताते हैं गया शहर के बंगलास्थान में माता बगला का प्राचीन मंदिर है यहां माता की बगला मुखी प्रतीमा है जो की अश्ट धातू की है इस मंदिर से भक्तों की आस्था जुड़ी है, यहां लोग मननत मांगने आते हैं और उनका विश्वास है कि यहां मांगी गई मननत पूरी होती है कोट कचहरी, केस, मुकदमा, जमीन, जायदाद जैसे मामलों में माता की पूजा से फाइदा होता है शर्धालूओं का क्या कहना है आईए सुनते हैं यह प्रसीद मंदिर है, जिनके जर्षन और पूजा करने से सिर्व मनकामना पूर्ती होती है वहीं मंदर के पुजारी बताते हैं कि दस महाविद्या में से आठवी महाविद्या माता बगला देवी है इस तरह की मन्नत रखना और उसका पूरा होना इस मंदिर की बड़ी अलग विशेष्टा के रूप में विख्यात है मा बगला दस महाविद्या में आठवी सिद महाविद्या है इनकी अरादना पीला फूल पीला वस्तर पीला हल्दी के माला से होता है पीला परसाद रहता है पीला आसन रहता है हल्दी सर पीला सर सो इस सबसे मा का आहुती दी जाती है उनकी जाती है, उनकी अराधना मुख्य रूप से सत्रू अस्तम्बन के लिए कोट कशारी में बिजे प्राप्ती हेतों की जाती है। इस मंदीर के बारे में ऐसा कहा जाता है, चूकि हम पेसेवर अधिवक्ता है, ऐसा भी लोगों का कहना है कि कोई अपना केस मुकदमे के बारे में कोई ऐसा मनत मानता है, तो उसके मुकदमे मुसको सफलता मिलती है। तो बगला मुखी मंदीर में भक्तों की हर मुरादें पूरी होती है, लेकिन यहां की अनुखी आस्था ठास कर जूड़ी हुई है जिसमें कोट का चहरी केस मुकदमे में फसे। लोगों भक्तों की भील्ड यहां ज्यादा आती है और उनकी आस्था है कि यहां माता के दर्सन करने से कोट का चहरी केस मुकदमे से निजात मिलती है गया से ईटीव भारत लिए रतनेश कुमार